नमस्कार दोस्तों, आज की दूसरी बड़ी खबर जो है वो बिहार से है, जहां आज केसीआर यानी तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर पटना पहुंचे और पटना में उन्होंने नीतीश कुमार से मुलाकात की, उनके साथ लंच किया, उनके अधिकारी भी उस वक्त उनके साथ मौजूद थे। उसके बाद KCR जो है वो तेजस्वी से भी मिले, संभवतः लालू यादव से भी उनकी मुलाकात हुई और बाकायदा शाम को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें KCR ने केंद्र सरकार पर नीतियाँ बदलने का, यानी जो पिछले 75 सालों से नीतियाँ चली आ रही हैं, रूटीन चली आ रही हैं, उस पर काम नहीं करने का आरोप लगाया और उन्होंने कहा कि देश जो है इस वक्त एक मुश्किल हालात से गुजर रहा है, इसको जो है ठीक करना है, इन चीज़ों को दुरुस्त करना है। साथ ही साथ अपनी मीटिंग के बारे में उन्होंने बताया कि काफ़ी अच्छी मीटिंग हुई है और आगे जो है इस तरह की मीटिंग्स जो है वो होती रहेंगी। अशांति जब जब हुई है, बिहार ने क्रांति की है, ये जुमला उन्होंने आज पटना में कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि जब जब देश में अशांति हुई है तो बिहार से ही क्रांति की शुरुआत हुई है और इस वक्त देश में अशांति है, लिहाजा बिहार से ही क्रांति होगी। लेकिन क्रांति का सूत्रधार कौन होगा, फिलहाल उसका नाम के नाम का खुलासा नहीं किया KCR ने। जब उनसे ये पूछा गया कि आखिर आपका नेता कौन होगा और किस तरह से आप जो है बीजेपी या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चुनौती देंगे, किस तरह उनके खिलाफ खड़े होंगे, तो इसका खुलासा, अपनी रणनीति का खुलासा KCR ने नहीं किया। लेकिन उन्होंने इतना ज़रूर कहा कि जिस तरह से आज जो मीटिंग हुई है, ये मीटिंग जो है आगे भी होती रहेगी और न सिर्फ मीटिंग होगी बल्कि नीतीश कुमार जो है वो वो भी बाहर जाएंगे, बिहार के बाहर जाएंगे, लोगों से मिलेंगे जुलेंगे और तमाम विरोधी दल जो मोदी विरोधी दल हैं उनको एक करने की कोशिश की जाएगी, एक प्लेटफॉर्म पर लाने की कोशिश की जाएगी और इन तमाम मीटिंग्स के बाद, सलाह मशवरे के बाद जो है हम के नेता का ऐलान करेंगे। तो जाहिर सी बात है उन्होंने नेता का ऐलान नहीं किया और ये करना भी नहीं, कर भी नहीं सकते थे, क्योंकि फ़िलहाल अभी इन इन लोगों जितने भी विरोधी दल हैं, मोदी विरोधी दल हैं, उनको एक मंच पर लाना सबसे पहली चुनौती है। जिस तरह से जेपी ने उन्नीस सौ इंदिरा गांधी के खिलाफ जो है तमाम विरोधी दलों को इकट्ठा किया था, वही चुनौती आज KCR या यूँ कहें नीतीश कुमार के पास है कि किस तरह से वो जो मोदी विरोधी दल हैं, जो मोदी को हराना चाहते हैं, वो उनको एक प्लेटफॉर्म पर ले आएँ। उस जब ये सारे विरोधी दल एक प्लेटफॉर्म पर आ जाएंगे उसके बाद ही जो है ये अपने किसी नेता का चुनाव कर पाएंगे। तो कुल मिलाकर जो विरोधी दलों की एका होने की बात है उसकी सुगबुगाहट आज पटना से शुरू हो गई है और अब देखना है कि आगे किस तरह से जो है ये डेवलपमेंट होता है और कैसे नीतीश कुमार सफल हो पाते हैं। जो भी लोग मोदी का विरोध कर रहे हैं या मोदी को हराना चाहते हैं उनको किस तरह से जो है वो अपने साथ ले आते हैं। साथ ही साथ क्या सवाल इस बात का भी है कि क्या नीतीश कुमार को जो तमाम विरोधी दल हैं, मोदी विरोधी दल हैं, वो अपना नेता मानेंगे।
तो अगर दो बड़े पार्टियों की बात करें, जो दो बड़े चर्चित नामों की बात करें, चाहे वो ममता बनर्जी हो या अरविंद केजरीवाल हो, तो मुझे तो नहीं लगता कि अरविंद केजरीवाल या ममता बनर्जी जो है वो नीतीश के नाम पर सहमति देंगी या वो इस मंच पर आकर साथ खड़ी हो, हो, होंगी नीतीश के नेतृत्व में। और बंगाल, बिहार और उत्तर प्रदेश, ये तीन स्टेट ऐसे हैं क्योंकि अगर यहाँ से अगर बीजेपी को चुनौती मिलती है तभी जो है ये लोग विरोधी बीजेपी को 2024 में हराने की हराने की कोशिश कर पाएंगे या हराने हराने की बात कर पाएंगे। अदरवाइज इनके लिए काफ़ी मुश्किल होगा बीजेपी को हरा पाना, क्योंकि 272 का आंकड़ा पाना विरोधी दलों के लिए बेहद ही मुश्किल चुनौती होगी जब तक इनकी स्थिति उत्तर प्रदेश, बिहार और बंगाल में मजबूत नहीं होती है, या यूँ कहें उत्तर भारत के राज्यों में मजबूत नहीं होती है, जिसमें से दो राज्य अभी भी कांग्रेस के पास है, छत्तीसगढ़ और राजस्थान। तो सवाल इसका, इसका भी है कि क्या कांग्रेस जो है इस जो तीसरा मोर्चा जो कहें या मोदी विरोधी मोर्चा जो तैयार हो रहा है, इसको साथ देगी, इसको अपना समर्थन देगी, ये भी देखने वाली बात होगी। सारी चीज़ें जो है भविष्य के गर्भ में हैं और आने वाला वक्त बताएगा कि ये जो मोदी विरोधी जो शुरुआत हुई है, सुगबुगाहट हुई है, ये अंजाम तक पहुंचेगा या नहीं। आज के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए यूपी न्यूज़, इसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। कैमरामैन अमन वर्मा के साथ अनूप श्रीवास्तव, यूपी न्यूज़, लखनऊ।